दोस्तों, जब कभी एयर कंडीशन की बात होती है तो बहुत से लोगों के मन में केवल एक ही ख्याल आता है कि एयर कंडीशन का जो काम होता है वो आपको ठंडी हवा देना होता है। लेकिन दोस्तों, मार्केट में आपको hot and cold air condition के विकल्प भी देखने को मिल जाएंगे, जिन्हें हम all time weather air condition या फिर two in one air condition भी कहते हैं। दोस्तों, hot and cold air condition का काम होता है गर्मियों के दिनों में आपको ठंडी हवा देना, वहीं पर सर्दियों के दिनों में ये हीटर के रूप में भी काम करता है। ऐसे में दोस्तों, अगर आप अपने लिए एक hot and cold air condition लेने के लिए सोच रहे हैं और अगर आप कंफ्यूज हैं कि आखिर आपको hot and cold air condition लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, जैसे कि hot and cold air condition का क्या काम होता है, ये किस तरीके से काम करते हैं, इनके क्या मैकेनिज्म होता है और ये कौन से वेदर के लिए सबसे बेस्ट होता है, आज के इस वीडियो के अंदर आपको पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन देंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, क्योंकि हमारे चैनल पर दोस्तों आपको इसी तरीके के यूजफुल वीडियो मिलते रहेंगे जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में टोटल मैं आपको चार पॉइंट बताऊंगा। उन चारों पॉइंट को अच्छे से समझने के बाद आपको hot and cold air condition के बारे में पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। पॉइंट नंबर वन की hot and cold air condition के क्या-क्या टाइप होते हैं। पॉइंट नंबर टू कि hot and cold air condition का क्या मैकेनिज्म होता है और ये कैसे काम करता है। पॉइंट नंबर थ्री कि hot and cold air condition का इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कितना होता है। और पॉइंट नंबर फोर की दोस्तों hot and cold air condition को किन्हें परचेस करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पॉइंट नंबर वन के बारे में कि दोस्तों hot and cold air condition के क्या टाइप होते हैं। दोस्तों, hot and cold air condition भी नॉर्मल एयर कंडीशन की तरह ही आपको देखने को मिलता है। उनमें आपको दोस्तों विंडोज एयर कंडीशन और स्प्लिट एयर कंडीशन दोनों के ही ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं दोस्तों पॉइंट नंबर टू के बारे में कि hot and cold air condition का मैकेनिज्म क्या होता है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि hot and cold air condition भी आपको जो मार्केट में ऑप्शन अवेलेबल है स्प्लिट एयर कंडीशन या फिर विंडोज एयर कंडीशन, आपको वही देखने को मिलेंगे, लेकिन इनके अंदर आपको कुछ एक्स्ट्रा सेंसर देखने को मिलेंगे जो कि हीट को मैनेज करते हैं और ओवर हीट नहीं होने देते हैं। वहीं पर दोस्तों आपको एक एक्स्ट्रा पार्ट और देखने को मिलेगा, वो है वॉल। तो दोस्तों, जब कभी भी आप एयर कंडीशन को हीट मोड पर चलाएंगे तो वो वॉल जो है दोस्तों वो कूलिंग लाइन के पाइप्स की सप्लाई को बंद कर देगा, यानी कि वहां पर जो रेफ्रिजरेंट गैस का फ्लो है उसको बंद कर देगा। और हीट मोड जब कभी भी आप चलाएंगे, यानी कि हीटर मोड पर चलाएंगे, हॉट मोड पर चलाएंगे, तो उस सप्लाई को वो चालू रखेगा और आपका इंडोर यूनिट आपको जो है वो हीट प्रोवाइड करेगा। दोस्तों, जब कभी भी आप कूल मोड पर एयर कंडीशन को चलाएंगे तो वो जो वॉल है वो हीट मोड की सप्लाई को बंद कर देगा, वहां पर रेफ्रिजरेंट के फ्लो को जो है वो स्टॉप कर देगा और आपका एयर कंडीशन जो है वो कूलिंग प्रोवाइड आपको करेगा।
लेकिन दोस्तों इसके अंदर कैसी प्रोसेस होती है वो मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों जब कभी भी नॉर्मली आपने देखा होगा कि जब कभी भी आप एयर कंडीशन को चलाते हैं तो दोस्तों कूल मोड पर अगर आपका एयर कंडीशन चल रहा है तो आउटडोर यूनिट की जो कंडेंसर कॉइल्स हैं वो गर्म हो जाती हैं और आउटडोर यूनिट से गर्मी जो है हम कह सकते हैं कि एक गर्म हवा वहाँ से पास होती है। वहीं पर दोस्तों जब कभी भी आप हीट मोड पर एयर कंडीशन को चलाएंगे तो ये सारी प्रक्रिया रिवर्स हो जाएगी और आपका इंडोर यूनिट जो है वो गर्म हवा आपको देगा। वहीं पर आपका जो आउटडोर यूनिट है वो बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, वहाँ से जो है वो ठंडक निकलना शुरू हो जाएगी। तो जो रिवर्स मैकेनिज्म है वो बिल्कुल hot and cold air condition में काम करेगा। अब हम बात करते हैं कि दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन जो है वो hot and cold air condition में कैसा होगा। तो दोस्तों नॉर्मली जब कभी भी आप कूल मोड पर एयर कंडीशन को चलाएंगे तो बिल्कुल वही वैसा ही कंजप्शन होगा जो कि नॉर्मल एयर कंडीशन के अंदर होता है। लेकिन जब कभी भी आप हीट मोड पर एयर कंडीशन को चलाएंगे तो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन उतना ज़्यादा नहीं होगा। इसे आप कंपेयर कर सकते हैं हीटर के साथ या रूम हीटर के साथ में कि जो रूम हीटर्स होते हैं दोस्तों वो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन ज़्यादा करेंगे as compare to heat mode पर जब कभी भी आप एयर कंडीशन को चलाएंगे। दोस्तों अब बात करते हैं कि hot and cold air condition किन्हें परचेस करना चाहिए और किन्हें बिल्कुल परचेस नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों खासकर नॉर्थ के ऐसे इलाके जहां पर ठंड पड़ती है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं पड़ती है तो बिल्कुल आप वहां पर hot and cold air condition ले सकते हैं, जो कि गर्मियों के दिनों में आपको बिल्कुल कूलिंग प्रोवाइड करेंगे और बिल्कुल सर्दियों के दिनों में आपको एक हीटर के रूप में गर्मी प्रोवाइड करेंगे। लेकिन दोस्तों ऐसे इलाके जहां पर ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती हो तो दोस्तों वहां पर आपको hot and cold air condition बिल्कुल कंसिडर नहीं करना चाहिए। सपोज अगर आप शिमला जैसे इलाके में रहते हैं तो दोस्तों आप सभी को पता है कि शिमला में तो ऑलरेडी बर्फ काफ़ी सारी जम जाती है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको इसका मैकेनिज्म बताया था कि जब कभी भी आप एयर कंडीशन को हीट मोड पर चलाएंगे तो आउटडोर यूनिट के कंडेंसर कॉइल जो है वो ठंडी हो जाएगी। तो दोस्तों ठंडी जब हो जाएंगी तो उसके ऊपर आइस जमने का खतरा भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और पहले से अगर उस इलाके में वेदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा ठंडा है तो बिल्कुल आइस जमेगी ही जमेगी। और ख़ासकर ऐसे इलाके जहां पर पहले से बर्फ़ पड़ती हो तो बिल्कुल उनको तो कंसिडर करना ही नहीं चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडे इलाके हैं तो उनको भी कंसिडर नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर दोस्तों आउटडोर यूनिट के ऊपर अगर आइस जम जाएगी तो पूरा मैकेनिज्म डिस्टर्ब हो जाएगा और ऐसे में hot and cold air condition आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बिल्कुल नहीं रहेगा। अगर आप ऐसे इलाके से बिलोंग करते हैं ज़्यादा जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो फिर आपको एक रूम हीटर अपने लिए कंसिडर करना चाहिए। और रूम हीटर आपको कौन सा लेना चाहिए दोस्तों, इसके ऊपर ऑलरेडी हमने डेडिकेटेड वीडियोस आपके लिए बनाए हुए हैं, उन वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वो वीडियोस देखकर दोस्तों आप अपने लिए एक बेस्ट रूम हीटर चूज कर सकते हैं। दोस्तों इन चारों ही पॉइंट को अच्छे से समझने के बाद अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि hot and cold air condition में कौन-कौन से टाइप के एसी आपको देखने को मिलते हैं, ये कैसे काम करते हैं, इनका मैकेनिज्म क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कितना होगा, और सबसे आखिरी पॉइंट जिसमें हमने आपको बताया कि किन्हें ये एयर कंडीशन लेना चाहिए और किन्हें ये बिल्कुल नहीं लेना चाहिए।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा डिटेल वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा और वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी पसंद आओ तो प्लीज़ इस वीडियो को अपना प्यार देना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आपके कोई सवाल हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपके सवालों का रिप्लाई आपको मिल जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।